Hello friends, ACE Education में आपका स्वागत है। मैं हूं आशुतोष कुमार। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे WORD FORMATTING की WORD FORMATTING commands. तो पिछली वीडियो में हमने 10 कमांड के बारे में जाना था WORD FORMATTING की, और आज हम 10 कमांड के बारे में और जानेंगे WORD FORMATTING के। WORD FORMATTING में जैसे कि हमने कमांड के द्वारा टेक्स्ट को चेंज करने के लिए सारी फॉर्मेटिंग का इस्तेमाल किया, तो इसके अंदर हम और बाकी कमांड्स को भी यूज करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे वर्ड को स्टार्ट कर लेंगे, और स्टार्ट करने के बाद पहले हम यहाँ पे टेक्स्ट ले लेते हैं ऑटोमेटिक। तो प्रेस करना है इक्वल रेन ब्रैकेट, और यहाँ पे हमने प्रेस किया है 10 पैराग्राफ 2 lines, then enter. तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पैराग्राफ आपका इंसर्ट हो गया है। तो सबसे पहले हम इसमें यूज कर रहे हैं हाईलाइट टेक्स्ट। हाईलाइट टेक्स्ट का मतलब होता है कि जो हम टेक्स्ट इंपॉर्टेंट लगता है हमारे लिए, उस वर्ड को सेलेक्ट करके आप हाईलाइट कर सकते हैं। तो वर्ड को सेलेक्ट करके प्रेस करना है Alt HI, और यहां से आप टेक्स्ट में जो भी कलर से मार्क करना चाहें टेक्स्ट को मार्क कर सकते हैं। तो जैसे हमारे लिए कोई कंटेंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है या हमें शो कराना है कंटेंट को, टेक्स्ट को, तो इसको सिलेक्शन करके Alt HI press करना है और इसे आप मार्क कर सकते हैं। Alt HI command को आपको सिंगल सिंगल की में प्रेस करना है, तो आप इसे यूज कर सकते हैं। इसके बाद आता है टेक्स्ट कलर। टेक्स्ट कलर की कमांड होती है Alt HFC। मतलब कि अगर हमें वर्ड को कलर करना है कमांड से तो कैसे करेंगे। तो वर्ड को पहले सेलेक्ट करना है और प्रेस करना है Alt HFC, और यहां से जो भी कलर आपको यूज करना है वो कलर आप यहां पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इस कमांड को भी आपको सिंगल सिंगल तरीके से यूज करना है, एक साथ प्रेस करके नहीं करना है। अगर आप एक साथ प्रेस करेंगे तो आप इस कमांड को यूज नहीं कर पाएंगे। आपको सिंगल प्रेस करना है, पहले ऑल्ट को, फिर HFC। ये सारी टैब कलर कमांड होती है। आप यहाँ ऑप्शन से ये सारी कमांड का यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये जो टैब होता है ऑल्ट के साथ जो हम की यूज करते हैं वो डायरेक्ट हमें यहाँ पे हाईलाइट कर देता है, तो इसीलिए इसे यूज करना बहुत ही आसान है।
नेक्स्ट है बुलेट, Alt HU। Bullet एक पॉइंट होता है। जब हम कोई भी पैराग्राफ को पॉइंट में दिखाना चाहते हैं या कोई लिस्ट बनाना चाहते हैं उसमें हम बुलेट यूज करते हैं। तो प्रेस करेंगे Alt HU और यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको अलग अलग तरह के बुलेट्स साइन नजर आ रहे हैं। तो जिस तरह का बुलेट आप यूज करेंगे उस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके अलावा अगर हमें और अलग तरह के बुलेट चाहिए तो बुलेट आप दो तरीके का और भी ला सकते हैं। तो प्रेस करेंगे Alt HU और यहाँ पे क्लिक करना है डिफाइन न्यू बुलेट। यहाँ पे सिंबल्स बुलेट्स होते हैं, पिक्चर बुलेट्स होती हैं। सिंबल बुलेट में जाने के बाद आपको जिस तरह का साइन बुलेट चाहिए आप उस साइन पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद इसे ओके करना है और ये साइन यहाँ से चेंज हो जाएगा। फिर से प्रेस करते हैं Alt HU और यहाँ पे डिफाइन न्यू बुलेट पे जाने के बाद पिक्चर बुलेट्स का भी हम यूज कर सकते हैं। पिक्चर बुलेट्स इसमें बने बनाए बुलेट्स होते हैं जिनका हम इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं और जैसा आपको फॉर्मेट चाहिए उस तरह का स्टाइल आप बुलेट्स में लगा सकते हैं। तो बुलेट्स का यूज फॉर्मेटिंग के लिए करते हैं और आपको हर तरह के बुलेट्स इसके अंदर मिल जाएंगे। नेक्स्ट कमांड की ओर बढ़ते हैं। अगला है इंसर्ट नंबर बुलेट्स। नंबर का यूज नंबरिंग के लिए होता है। तो डाटा को करना है सेलेक्ट। सेलेक्ट करने के बाद प्रेस करना है Alt HN। तो नंबरिंग बुलेट्स में आपको जैसा बुलेट चाहिए आप यहां से सेट कर सकते हैं। नंबरिंग में आप जैसा चाहे वैसा बुलेट यहाँ पे पुट कर सकते हैं। इसमें भी आप बुलेट नया क्रिएट कर सकते हैं। फिर से प्रेस करते हैं Alt HN और यहाँ पे आपको क्रिएट करना है डिफाइन न्यू नंबर फॉर्मेट पे। तो यहाँ पे आपको जिस फॉर्मेट में लिखना है, जैसे कि मुझे यहाँ पे 0 1 करके लिखना है तो आप यहाँ पे 0 लगा दें और यहाँ बुलेट कंटेंट चेंज हो जाएगा। ओके करेंगे तो आपका ये 0 1 0 2 0 3 0 4 फॉर्मेट में आ जाएगा। बुलेट हटाना है तो फिर से प्रेस करेंगे Alt HU और यहां से नो पे क्लिक कर देना है तो बुलेट आपका यहां से हट जाएगा। इसके बाद आते हैं इंडेंट। इंडेंट दो तरह के होते हैं, इंक्रीज इंडेंट और डिक्रीज इंडेंट। यहाँ पे दिया हुआ है इंक्रीज इंडेंट और डिक्रीज इंडेंट। तो इंडेंट कैसे काम करता है, तो इसके लिए हम इसे यूज करेंगे। पहले हम सेलेक्ट करेंगे पैराग्राफ को और प्रेस करना है Ctrl M।
M, control के साथ प्रेस करेंगे M, तो इसे कहते हैं इंक्रीज इंडेंट। अब इसे बैक करना है तो प्रेस करेंगे कंट्रोल शिफ्ट M, इसे कहेंगे हम डिक्रीज इंडेंट, तो ये कम हो जाएगा। तो पैराग्राफ को अगर आपको मूव करके लिखना है थोड़ा आगे रूलर के अकॉर्डिंग, तो आप यहाँ पे इंडेंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। इंडेंट के बाद आता है मल्टीपल लिस्ट। मल्टीपल लिस्ट क्या होता है कि जैसे हम कोई भी लिस्ट क्रिएट करते हैं तो उसके अंदर हम मल्टीपल का यूज कर सकते हैं। तो मल्टीपल लिस्ट के लिए कमांड होती है Alt H M। तो इसके लिए थोड़ा सा देखो कंटेंट हम यूज करते हैं, जैसे कि हमने लिखा यहाँ पे होम, एक टैब यूज करेंगे और इसके अंदर जैसे हमने लिखा क्लिपबोर्ड, फॉन्ट, पैराग्राफ। अब इस पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लेते हैं। करने के बाद प्रेस करना है Alt H M और यहां से ये लिस्ट आप यूज कर सकते हो। तो इसके अंदर ये जो पॉइंट बनकर आता है इसको हम कहते हैं मल्टीपल लिस्ट, कि इससे ये शो होता है कि इस होम के अंदर ये पॉइंट का इस्तेमाल इसके अंदर किया गया है। तो ये मल्टीपल लिस्ट का काम होता है। जैसे कि कोई हमें नोट्स बनाना है या हमें कोई डेटा क्रिएट करना है इस तरह का, तो उसके अंदर हम मल्टीपल लिस्ट का यूज करते हैं। तो इसकी शॉर्टकट की है Alt H M, जो आप इसके अंदर में यूज कर सकते हैं मल्टीपल लिस्ट के लिए। इसके बाद आता है हमारा शॉर्ट। शॉर्ट का मतलब होता है अरेंज करना, कि हमें डाटा को अरेंज करना है। तो अरेंज करने के लिए जैसे कि हम कोई नंबर्स का इस्तेमाल करते हैं इसके अंदर लिखने के लिए, तो मैं कुछ नंबर्स टाइप करता हूं। अब इस नंबरों को सीरियल वाइज हमें सीक्वेंस में लगाना है। तो पहले हम डाटा को करेंगे सेलेक्ट और प्रेस करना है Alt H S O sort. तो शॉर्ट का मतलब होता है डाटा को अरेंज करना, कि आप इसे किस तरीके से लगाना चाहते हैं। तो यहाँ पे हमने क्योंकि नंबर लिखा है तो नंबर हमें यूज करना है। अगर हम टेक्स्ट का इस्तेमाल करते तो टेक्स्ट कंटेंट का यूज करते, या फिर डेट तो डेट के अकॉर्डिंग भी अरेंज कर सकते हैं। तो टेक्स्ट पे सेलेक्ट करना है, टेक्स्ट पे नहीं नंबर पे करना है सेलेक्ट, और असेंडिंग ऑर्डर में इसे ओके कर देना है। तो ये सारा डाटा हमारा अरेंज हो जाएगा और ये सभी सीक्वेंस में दिखाएगा। दोबारा प्रेस करते हैं Alt H S O, और इसे हम डिसेंडिंग ऑर्डर पे क्लिक करेंगे तो ये डिसेंडिंग ऑर्डर में आ जाएगा। सबसे ज्यादा, फिर उससे कम, उससे कम, उससे कम में शो कर देगा आपको। शॉर्ट के बाद आता है अलाइनमेंट। अलाइनमेंट का मतलब होता है कि जब हम कोई भी कंटेंट लिखते हैं तो हमें किस डायरेक्शन से लिखना है। तो जैसे कि ये अभी लेफ्ट साइड से लिखा हुआ है, अब मुझे इसे राइट साइड की ओर ले जाना है तो प्रेस करना है Ctrl R, तो इसे कहते हैं राइट अलाइनमेंट। इसी कंटेंट को अगर हमें सेंटर पर रखना है तो प्रेस करना है Ctrl E, इसे कहेंगे हम सेंटर अलाइनमेंट। और इसी कंटेंट को अगर लेफ्ट की ओर ले जाना है तो Ctrl+L। तो इसमें हम तीन डायरेक्शन यूज करते हैं, लेफ्ट Ctrl L command से, सेंटर Ctrl E और राइट Ctrl+R। इसके बाद आते हैं पैराग्राफ के लिए जस्टिफाई। तो जस्टिफाई कैसे काम करता है, तो हम पैराग्राफ को करते हैं सेलेक्ट, क्योंकि ये ज्यादातर हम पैराग्राफ पे यूज करते हैं। तो जस्टिफाई हमारा फोर्थ अलाइनमेंट है, यहाँ पे आप देख सकते हो ये जस्टिफाई अलाइनमेंट दिया हुआ है। तो जस्टिफाई कैसे काम करता है, तो हम देखेंगे कि ये पैराग्राफ लेफ्ट से बिल्कुल इक्वल है बट राइट से इक्वल नहीं है। तो दोनों साइड से हमें इक्वल करने के लिए जस्टिफाई यूज करेंगे। जस्टिफाई की शॉर्टकट की होती है Ctrl+J। तो जैसे ही आप Ctrl J press करेंगे पैराग्राफ दोनों साइड से बराबर हो जाएगा। इसके अलावा एक और जस्टिफाई अलाइनमेंट यूज कर सकते हैं, इसकी कमांड है Ctrl Shift J। तो प्रेस करते हैं Ctrl Shift J और आप देखेंगे कि इसमें लास्ट पैराग्राफ भी बराबर हो गया है। तो जनरली इसका हम बहुत कम यूज करते हैं, बट जस्टिफाई का बहुत ज्यादा यूज होता है। लेटर हेड बनाने में, एप्लीकेशंस वगैरह बनाने में अलाइनमेंट का हम इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद हमारी नेक्स्ट कमांड है लाइन स्पेसिंग। लाइन स्पेसिंग का मतलब होता है लाइन में गैपिंग देना, कि कितना गैप आप देना चाहते हैं। तो लाइन स्पेसिंग में हम यहाँ पे पैराग्राफ के बीच में ये जो स्पेस है लाइन, ये स्पेस को बढ़ाना होता है। तो इसकी जनरली हम 3 कमांड यूज करते हैं। पहली है Ctrl+1, इस स्पेस को बोलते हैं 1.0 space. Ctrl+2, 2.0 space and Ctrl+5, 1.5 space. Third space जो होता है उसे कहते हैं पैराग्राफ स्पेस। जैसे कि ये पैराग्राफ आप देखेंगे तो यहाँ पे खत्म हो गया है और यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। तो इनके बीच में जो गैप होता है, इस गैप को कम करने के लिए हम प्रेस करते हैं Alt H K A। इस कमांड को बोलते हैं add and remove paragraph space. ये एक तरह का पैराग्राफ स्पेस पे काम करता है।
इसको स्पेस को कम और ज्यादा करने के लिए। तो ये हमने 10 कमांड सीखी WORD FORMATTING की, जो कि टेक्स्ट के ऊपर यूज किया जाता है उसको चेंज करने के लिए, उसकी फॉर्मेटिंग को बदलने के लिए। तो आज के लिए इतना ही, और इस वीडियो को मैं यहीं पे करूंगा वाइंड अप। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और subscribe करें। Thank you for watching this video.